सास बहु की अनोखी कहानी अंजली एक बहुत थी सज्जन सोभाव की महिला थी और वहा सभी की दिलों को जीत चुकी थी प्रिया भी अपने पती और परिवार की सुख सान्ती के लिए बहुत कुछ करती थी दोनों ने मिलकर अपने परिवार की खुसिया और सम्रिधी को बढ़ाने के लिए एक साथ काम किया वहा दोनों एक दूसरे के साथ अनवाद करते सबजने और समर्थन करने में कभी भी पीछे नहीं हटती थी वो एक दूसरे के लिए बिचारों का शम्मान करती और एक साथ मिलकर अपने घर की शमश्याओं का शमधान करती दोनों ने बात चीत समझोता और सम्मिलन को हमेशा महत्तु दिया वक्त के साथ अंजली और पिर्या के संबंधों में एक मजबूती बढ़ी वो अपने संगठन सीलिता जिम्मेदारी और प्रेम के आदरसों के साथ अपने परिवार को परभावित करने लगी साथ ही वो अपनी दोनों बच्चों को ने तुत संबंध परबंध और नेतिक मुल्यों का महत्तु सिखाने का संपर्ड करती पिर्या अपनी सास की देख भाल करने के लिए हमेशा तात पर रहती वह उनकी आवसकताओं को समझती थी और उन्हें पूरा करने के लिए उनके लिए समय निकालती थी दूसरी और अंजली भी पिर्या की मदद करने के लिए सदेव तया रहती थी एक दिन अंजली को अचानक पास्त समयश्या हो गई उसकी सेहत धीरे धीरे खराब हो रही थी पिर्या तत पर उसे डॉक्टर के पास ले गई और उसी सही उपचार प्राप्त करवाया धीरे धीरे सास का सौस्त सही होने लगा समय बीतता गया परिवार में खुसहाली बढ़ती गई अंजली और पिर्या दोनों ने एक दूसरे के साथ आपशी बिश्वास और समर्थन आदान परदान किया ये एक दूसरे के सपने और उमीदों को समझती और उन्हें प्राथमिक देती अंजली ने प्रिया को बहु नहीं बलकि भेटी के रूप में देखा सुरू किया प्रिया भी अंजली अपनी खुद की मा को देखा एक दिन प्रिया के पती की सेहत खराब हो गई वह बीमार पड़ गया और अस्पताल में भरती हो गया प्रिया ने अपनी पती की देख भाल के लिए सभी कामों को शंभाल लिया उसे बच्चों को समय से देखा घर के काम किये और अस्पताल में पती का ध्यान रखा इस दोरान अंजली ने पूरे इमांदारी से प्रिया की सहायता की उन्होंने बच्चों की पढ़ाई का ख्याल रखा उनके साथ खेल और उन्हें प्यार दिया उन्होंने बेटे के इलाज में भी मदद की और उन्हें संघर्ष के समय तुरित किया धीरे धीरे प्रिया के पती की इस्तिथी में सुधार आया और उन्हें अस्पताल से वापस आने का निर्ड़य किया अंजली और प्रिया दोनों ने उनका श्वागत किया और उन्हें अपने घर में असवादित किया वो सबी खुस थे कि परिवार का सदिश ठीक हो गया था और अब सब फिर से खुसहाली की ओर बढ़ रहे थे सास बहु के दिस्ते में समझवता और सहियो की भावना होना अतयंत महत्पूर होता है जब हम एक दूसरे की जरूरतों को समझते हैं उन्हें सम्मान देते हैं और उन्हें समर्थन करते हैं तो हम खुद को और अपने परिवार को खुसहाली और समरिदी की ओर ले जाते सकते हैं यह रिस्ता सिर्फ ना मांतर नहीं बलकि विश्वास प्यार और सहियों की नीप पर आधारित होना चाहिए दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और सस्क्राइब भी कीजिएगा